असलाम अलेकुम एवरिवान वेलकम तो मैं चैनल टैनल लाइफस्टाइल आज हम आपके सामने जबदस किसम की वाइट चोक्लेट फजी ब्राउनी इस लेकर आ रहे हैं जिसकी रेस्पी बहुत रेर होती है और बहुत ही जबदस किसम की रेस्पी है तो हम इसको स्टार्ट कर करेंगे जो कि मेरी बेटी जो है वो बनाएगी शीज 10 years old तो अब हम इसको start करते हैं यह हमने white chocolate ले ली है white chocolate को हमने measure किया था और इसका हमारा weight आया था मैंना आपको last video पर measurement भी सिखाई थी तो हम white chocolate ले रहे है 200 gram फिर हम इसमें casting sugar डालेंगे 1 cup फिर हम इसमें brown sugar डालेंगे half cup then we have floor half cup floor में हम 1 by 4 teaspoon baking powder डालेंगे it's optional आप baking powder डालना चाहे तो डालें नहीं डालना चाहते तो इसमें half cup जो है वो butter use करेंगे तो हम इसको start करते हैं और हमारा first step जो है वो start होता है floor को सीव करने के साथ this is floor this is half cup and I'm gonna put it in the bowl with 1 by 4 teaspoon baking powder let's see with जितना अच्छा ये आपका इसके अंदर एर होगी उतना ही ये अच्छा आपकी brownie का result देता है तो आप इसको हम साथ पर राखेंगे अब हम अब डब बोई ले रेंगे और हम उसमें पहले वाइचोकले डाले नहीं 200 gram white chocolate है हमाए पास इसको हमें डब बोईलर में डाल देंगे अब इसके बार में बटर डालेंगे बटर इस हाफ कप जो के हम इसमें साथ डाल के इसको हम फुर मिनिट इसको हम मेल्ट होने देंगे बटर कोशिश कियां इसको तर्फोर में निकाल के इसको तो फुर्थ तो अब हम इसको फुर मिनिट बहुत मीडियम हाईट में और फर हम आगे नेक्स प्रॉसस प्रॉसस के इसको जब ये मैल्ट हो जाए तो सब्टै राख एया हम ने ठंड होने के लिए लाख देंगे okay so we have three eggs and now i'm gonna beat it with the beater i have made the eggs creamy so now we are going to put some white sugar and brown sugar in first you're gonna put the white sugar and now you're gonna put the brown sugar okay please note there should be no lumps when you are mixing it okay it looks like creamy and also note that it should look like creamy so high brown sugar and white sugar is mixed in eggs and we forgot to tell the eggs as my sister told me that you should add 3 eggs so now we are mixing it well now let's see the next step carefully let's see the white chocolate which is melted we have to keep it warm okay now we are going to put the creamy white chocolate in the egg bowl this is the second step and you will note that the white chocolate will melt in the egg bowl and you will give it a little cold if you don't put it warm so you don't put all the brownies white fudgy brownies which are bad now let's mix it our now let's mix the white chocolate we're gonna mix it and mix it and then we're gonna mix it we'll mix it when we add this then mix it and mix it and then mix it after using it we'll mix it पेपर से कर दिया हुआ है 7 इंचिस 7 इंचिस 7 इंचिस है यह देखिए का अब हम इसमें पोर करेंगे और हम इसको बेक करके आपको इसका रिजर्ल दिखाते हैं अगर आप चाहें तो इसके उपर डालने के बाल उपर से चोकलेट थोड़ी सी अगर आपको बहुत अच्छी लग दो वाइट चॉकलेट और भी पोर का सकते हैं इसमें डालेंगे बिटा डालो पैन के अंदर हम इसको सारे बड़ा इसका देखेगा टेक्स्च्च्चर बिलकुल ऐसे होना चाहिए पूरा डाल दें इसमें और इसको हम थोड़ा सा टाप टाप करेंगे आफ्टर डालन अबने एफ योड़ा गशा लगतै हैं मरी नहींद दूकलें डाला तो टत्स से अग मैं हमा फ्तर हम एट मत वर को बे इक हर एट हम यहीं आईड वाग शेड़ा में हम लुग मां मा एट खुलेट चॉकलेट्म क्यूंक अब हम इसको इसको बेक करने जा रहे हैं बन करें हैं फॉर्ट क्रीबन हमने 20 मिनट्स के लिए इसको 150 डिग्री पे बेक करना है और मैंने दोनों बढ़ना जॉन किये में तो जब यह बेक होता है तो मैं आपको इसका रिजर्ट बताती हुए हमारी जबदस वाइट ब्राउनी फजी ब्राउनी जिसमें से फज आपको क्लोज अफ नजर आ रहा होगा संगर के क्रैक्स आ जाएंगे यह हमारी रेडी हो गई है इसको हम ठंडा करेंगे कट करेंगे और सर्फ करेंगे मेरी वीडियो को लाइक करें अबरी रेस्पी को बनाएं और उसके बाद म मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे रहीगा मेरी तरफ से अल्ला हाफिज नाफिज